हेलो स्टूडेंट्स, आज हम एक नई चैप्टर को समझने की कोशिश करेंगे जो कि आपके व्याकरण बुक से है, चैप्टर नंबर 18 और चैप्टर का नाम है अपठित गद्यांश, जिसको हम इंग्लिश में कहते हैं अनसीन पैसेज। तो चलिए शुरू करते हैं। तो आप पाठ्य पुस्तक से भिन्न पुस्तकें पढ़ते होंगे, उन्हें हम अपने ज्ञान और अपनी क्षमता से समझते हैं। जो पाठ्य पुस्तक में नहीं होता है, भिन्न पुस्तकें होते हैं, उनको हम क्या करते हैं, अपने ज्ञान और अपनी क्षमता से ही समझते हैं। इस समझ की, इस समझ को अधिक बढ़ाने के लिए हम कुछ अभ्यास दे रहे हैं। तो इस चैप्टर में आपको कुछ एक्सरसाइजेस दिए गए हैं, जिसको क्या करना है, आपको अपने आप से समझना है और समझकर उसको पूरा करना है। यदि आप अपठित गद्यांश का बोध कर सके उन कर सके, उन पर पूछे गए प्रश्नों के उत्तर दे सके, तो इसका अर्थ है कि हिंदी भाषा में आपकी दक्षता बढ़ रही है। तो यदि आप इन सबको कर पाए तो समझ जाओगे कि आप हिंदी को समझने लगे हो। दक्षता बढ़ाने के लिए आप पुस्तकालय से पुस्तकें पढ़कर भी अभ्यास कर सकते हैं, यानी कि आपको हिंदी में और भी नॉलेज बढ़ाने के लिए आप लाइब्रेरी से बुक लेकर भी प्रैक्टिस कर सकते हो, ठीक है। तो अपठित गद्यांश जो होता है वो बेसिकली आपको पहले पढ़ना पड़ता है अच्छे से, पूरा पैराग्राफ अनुच्छेद को पढ़ने के बाद क्या करना पड़ता है, आपको समझना पड़ता है कि इस अनुच्छेद में किसके बारे में, कौन सा टॉपिक है जिसके बारे में लिखा गया है, ठीक है। उसके बाद आपको जो क्वेश्चन आंसर होता है उसको सॉल्व करना होता है। तो पहले आप अच्छे से अनुच्छेद को पढ़िए, पढ़ने के बाद समझ लिए कि ये अनुच्छेद किसके बारे में है, क्या कहा, क्या कह रहा है इस अनुच्छेद में। उसके बाद आप क्वेश्चन आंसर यानी कि जो अनुच्छेद से पूछे जाएंगे क्वेश्चन और आंसर उनको करिए, ठीक है। तो पहला जो गद्यांश है वो मैंने स्कूल में कराया है और इसका मैं जो है आंसर वो मैं आपको ऐप में दे दूंगी और बाकी जो है वो आप अपने आप घर में प्रैक्टिस करिए, ठीक है। और प्रैक्टिस करने के बाद आप देखिए कि आप कितना कर पाते हो, ठीक है। तो चलिए, thank you.